हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज नवरात्र का पहला दिन है और मैंने घर की सफाई कर ली है। अब मैं जा रही हूँ अपने मंदिर में, जो मेरे ऊपर सेकंड फ्लोर पर बना है। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं वहाँ जाकर क्या-क्या करती हूँ। चलिए चलते हैं अपने मंदिर और दिखाते हैं आपको। चलिए छत पे चलते हैं, मेरा मंदिर छत पे है और मैं आपको अपने मंदिर ले चलूँगी। और आज मैं अपनी माता जी को कैसे सजाऊँगी आप देखिएगा। अभी आपको अपने मंदिर को दिखाएंगे और देखिएगा हम क्या-क्या तैयारी करते हैं आज मंदिर में, माता जी को कैसे सजाते हैं। अभी मैं सब आपको दिखाऊंगी। आज बहुत थक गई हूँ, सुबह तीन बजे उठी थी मैं और सात बज रहा।
अब मैं आपको अपना मंदिर दिखाऊंगी। ये देखिए, घर बना था तो हमारी एक छत नीची और एक ऊंची हो गई थी, क्योंकि वो पुराना घर बना था। आप देख सकते हैं नीचे वाली छत ये पुराना है और ये जो ऊपर मैं जा रही हूँ मंदिर जहाँ मेरा बना है, ये मैंने नया बनवाया है। थोड़ा मन ऊंचा नीचा हो गया है घर हमारा। तो ये देखिए, हम अब आ चुके हैं अपने मंदिर में। आप देख सकते हैं मैंने तुलसा जी लगा रखी है बिल्कुल जस्ट पास में मंदिर के। और ये देखिए कपड़े धुले थे और हमारा मंदिर बिल्कुल साफ़ सुथरा पड़ा हुआ है। रात में कोई लाइट जला के यहाँ बुझी भी नहीं है लाइट, ये जल रही है। अब मैं अपने मंदिर को सजाऊंगी, क्योंकि कल मैंने इसे साफ़ किया था। आज पहला नवरात्र है, तो आप देख सकते हैं मैं अपनी माता जी को कैसे सजाऊंगी, आपको मैं भी दिखाऊंगी। पूरा मंदिर मैं आपको दिखाती हूँ। कल मैंने रात में इसे साफ़ किया था और अब मैं सुबह इसे सजाने हूँ। मैं हमेशा हर साल एक दिन पहले ही मंदिर साफ़ करती हूँ। जब पितर विसर्जन हो जाता है उसके बाद ही मंदिर साफ़ करती हूँ और उसके बाद दूसरे दिन मैं उसे सुबह सुबह सजाती हूँ नहा धो के। इसमें मैं नहा धो के ऊपर आई हूँ और देखिए मैंने सबसे पहले राम दरबार को ठीक किया। भगवान की फ़ोटो मैंने रख दी है। एक एक करके हम सब सजाएंगे। ये सामान मैं कल लाई थी मार्केट से। चूनर है माँ की और सारे कपड़े हैं उनके, और इसमें तूल भी मैं लाई थी, माला है। ये सब हर साल मैं शॉपिंग करके लाती हूँ और अपने मनपसंद जो भी है सामान। और लहंगा है इसमें, जौ है, कला, सारी पूजा की सामग्री जो भी लगती है नवरात्र में वो सब मैं ख़रीद के लाती हूँ एक, एक दिन पहले। लेकिन मैं तब ही करती हूँ जब पितर विसर्जन हो जाता है, उसके पहले नहीं करती, क्योंकि हमारे यहाँ भी पितर माने जाते हैं और सभी क्या माने जाते हैं।
और हमारे यहाँ ये धारणा है कि जब पितर विसर्जन हो जाए उसी के बाद सब कुछ लाया जाता है। ये लहंगा है मेरी माँ का और दो लहंगे मैं लाई हूँ। एक काली माता को चढ़ाऊँगी जो मेरे घर के सामने मंदिर है और एक मैं घर वाले मंदिर में चढ़ाऊँगी। मेरे घर के जस्ट सामने काली माता का मंदिर है, वहाँ मैं जाती हूँ पूजा करने। पहले अपने घर में पूजा करती हूँ, फिर वहाँ जाती हूँ। ये आसन है जो मैं माता जी के नीचे बिछाऊँगी। दो आसन मैंने मैं लाई हूँ। एक माता जी के नीचे बिछाऊँगी और एक और बिछाऊँगी जहाँ मैं भगवान रखती हूँ। ये तूल है एक मीटर, जिसे मैं भी सब ये सब भगवानों के नीचे, फ़ोटो के नीचे बिछाऊँगी। मैं हमेशा लाल तूल ही बिछाती हूँ। इसे कैंची से मैं सीधी सीधी पट्टी काट लूँगी, आप देखेंगे भी। और पट्टी काटने के बाद ही मैं इन्हें सब नीचे बिछा के उसमें फ़ोटो रखूँगी। आज के दिन बहुत ही अच्छा लगता है। सुबह सुबह जब आप मंदिर में आइए और भगवान के पूजा की तैयारी कीजिए। मेरे बच्चे भी उठ गए हैं, दो बच्चे हैं मेरे, दोनों उठ गए हैं, हस्बैंड भी उठ गए हैं, दोनों और सब अपने नहाने धोने के इंतज़ाम में लगे हुए हैं। आज के दिन परिवा जिस दिन होती है, फर्स्ट नवरात्र को परिवा कहा जाता है। परिवा वाले दिन हमारे यहाँ सभी जल्दी उठ जाते हैं। सभी पाँच बजे उठ के, मैं तो चार बजे उठी थी सुबह, क्योंकि मुझे सारा काम करके आना था ऊपर। सबसे पहले मैं उठती हूँ, झाड़ू पोछा करती हूँ, उसके बाद ऊपर मंदिर में आती हूँ और सारा सजावट करती हूँ। सब एक एक फ़ोटो मैं अच्छे से लगाती हूँ हर जगह जहाँ पे लगी होती है, जो जहाँ पे लगी होती है वही वहीं पे वो फ़ोटो मैं हर साल लगाती हूँ। देखिए, मैंने आसन बिछा के माता को बैठा दिया है और एक एक ये मेरी माँ है, मैंने अपनी माँ मानती हूँ, मैं इन्हें भगवान नहीं मानती। मेरी माँ की जब डेथ हो गई थी, जब मैं नाइन्थ में थी, तब से मैं संतोषी माता को ही अपनी माँ मानती हूँ। और मैं जो कुछ भी उनसे मांगती हूँ वो मुझे फटाफट दे देती हैं। जैसे एक माँ अपने बच्चे की हर ख्वाहिश पूरी करती है, वैसे संतोषी माँ ने मेरी हर ख्वाहिश पूरी की है आज तक। और आगे भी उनकी दया होगी तो सारी ख्वाहिशें मेरी पूरी करती रहेंगी। तो मैं बहुत मानती हूँ, मैं काफ़ी सालों से, पच्चीस साल हो गए हैं मुझे व्रत रहते रहते, बीच में उद्यापन कर देती हूँ, फिर रहने लगती हूँ। मुझे बहुत प्यार है उनसे। और देखिए मैं एक एक करके सब भगवान सजा रही हूँ। और माता को मैंने लहंगा पहना दिया है, बहुत सुंदर प्यारी सी मेरी माता जी लग रही हैं। और एक एक करके सबको चूनर अभी पहनाऊंगी, सारी तैयारी करूंगी। और ये देखिए हमारा मंदिर सज के तैयार है, पूजा हमारी शुरू हो चुकी है। मैंने सबको माला पहना दिया, सब बच्चे और हस्बैंड मेरे आ चुके हैं मंदिर में।
ये देखिए, और मेरी माता जी कितनी सुंदर लग रही हैं, प्यारी सी। और हम लोग अब पूजा करेंगे और पूजा करने के बाद आरती होगी हमारे घर में। उसके बाद मैं जाती हूँ काली जी के मंदिर और वहाँ पूजा करती हूँ। देखिए, मैं आपको माता जी को करीब से दिखा रही हूँ, बहुत प्यारी मेरी माता है और इनकी मैं पूजा कर रही हूँ अभी। और बगल में आप देख सकते हैं मेरी माँ बैठी हैं, जिन्हें मैं अपनी माँ मानती हूँ, भगवान नहीं मानती। मैं माँ की तरह इनसे इनसे बात करती हूँ। इनके जब भी कोई कष्ट होता है मैं इन्हीं के पास आती हूँ और ये मेरे सारे कष्टों को दूर कर देती हैं संतोषी माता। वैसे तो मैं सारी माताओं को प्यार करती हूँ, लेकिन मैं सबको भगवान मानती हूँ, लेकिन संतोषी माता को मैं माँ अपनी मानती हूँ।
माला कंठन पर साजे मैया जय अम्बे गौरी। हरिवाहन राजत खड़ग।